आज हम अपनी इस वीडियो में अर्ली spring season के जो है कुछ पौधे सुंदर flowering plants के बारे में बात करने वाले हैं। तो ये पहला पौधा है तो देखिए पोपी का, जो सीड से आसानी से ग्रो हो जाता है, बहुत ही खूबसूरत होता है, बहुत रंगों में ये होते हैं। और दूसरा है ये देखिए ट्यूलिप का ट्यूलिप का पौधा जो है spring season का बहुत ही खूबसूरत ये पौधा है। वैसे ठंडे इलाकों में, जम्मू कश्मीर वगैरह में पाया जाता है, लेकिन आजकल ये ऑल इंडिया में पाया जाता है। ज़्यादा गर्मी इसको बर्दाश्त नहीं होती और गर्मी के टाइम पे ये मुरझाने लगते हैं और ये बल्ब से लगते हैं। और तीसरा है देखिए डैफोडिल का। तो डैफोडिल का जो पौधा होता है ये बल्ब के द्वारा उगाया जाता है, बहुत ही सुंदर सुंदर कलर में ये आता है। और इसके लिए आप ऐसी सोइल मिक्स तैयार करें, पॉटिंग मिक्स तैयार करें जो कि बिल्कुल उसके ड्रेनेज, जो ड्रेनेज है अच्छे अच्छी तरह से वो पानी उसमें बिल्कुल ना रुके, कई कलर में भी आते हैं। और अगला है ये देखिए पौधा लिली ऑफ वैली का। तो ये पौधा ऐसा है, इसके लिए आप ऐसी पॉटिंग मिक्स तैयार करें जो कि वेल ड्रेन्ड हो और थोड़ा सा उसमें सैंड भी मिला लें, जिससे कि पानी उसमें ना रुके। और ये बहुत ही आसानी से बल्ब के द्वारा ग्रो होते हैं। जब हम इनके बल्ब ग्रो करें तब हमें इन्हें थोड़ी देर के लिए पाँच दस पंद्रह मिनट के लिए हमें फंगिसाइड में रख देना चाहिए। और हम इनके जो बल्ब है वो नेक्स्ट ईयर के लिए भी संभाल कर रख सकते हैं। तो ज़्यादा गर्मी होने पर ये इनमें फूल नहीं आते और ये बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करते हैं, कई रंगों में तो ये मिलते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत पौधा है, इसको अपने terracegarden में ज़रूर ही ऐड करना चाहिए। और अगला पौधा है ये देखिए फोर्सिथिया का, बहुत ही खूबसूरत स्प्रिंग का बहुत ही सुंदर प्लांट है। बड़े बड़े इसके पेड़ हो जाते हैं। अगर आप इसे गमले में लगाना चाहें तो गमले में भी लगा सकते हैं। बहुत ही देखिए इसमें लीव्स बिल्कुल नहीं दिखाई देती, भर भर के ये फ्लावरिंग करता है। तो आप इसको ज़रूर लगा लें और ये बीज को अपनी ओर अट्रैक्टिव करता है, अट्रैक्ट करता है। तो ये इस पौधे का आपको ज़रूरी spring season में लगा लेना चाहिए। तो अगला पौधा है ये देखिए लाइलैक का। लाइलैक का जो पौधा है ये गुच्छों में फ्लावरिंग करता है और इसे चार छः घंटे की धूप डेली चाहिए। अनेक कलर में ये आता है, बहुत तरह की इसकी शेड आती हैं और ये पेड़ की तरह भी ग्रो हो जाता है और इसको हम गमले में भी लगा सकते हैं, कंटेनर में भी लगा सकते हैं। तो इसको अपने terracegarden में ज़रूर ऐड करें। अगला पौधा है ये डायसिसिया प्लांट का, डायसिसिया प्लांट। तो ये कंटेनर में और हैंगिंग बास्केट में दोनों में लग जाता है और सीड्स से ये आसानी से ग्रो हो जाता है। तो बहुत ही खूबसूरत ये स्प्रिंग का पौधा है। अगला पौधा जो है ये देखिए स्नो ड्रॉप प्लांट। तो जैसा इसका नाम है वैसे इसके देखिए फ्लावर है, ऐसे लगता है जैसे बर्फ़ की बूंदें गिर रही हों। तो बहुत ही खूबसूरत ये spring season का फ्लावर प्लांट है, कई कलर्स में आता है। इसको आपको अपने terracegarden में ज़रूर ऐड करना चाहिए और ये बल्ब के द्वारा ग्रो हो जाता है। जैसे जैसे तापमान बढ़ने लगता है वैसे वैसे इसमें फ्लावर आना बंद हो जाते हैं। इसके बल्ब को भी हम नेक्स्ट ईयर के लिए रख सकते हैं। और अगला पौधा है ये देखिए बहुत ही खूबसूरत ब्लू बेल्स का। तो ये ब्लू बेल्स का प्लांट जो देखिए ये बिल्कुल बेल की तरह इसके फ्लावर लग रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत पौधा है स्प्रिंग का। और अगला पौधा है ये देखिए ब्लू ल्यूपिन का। तो ल्यूपिन का जो प्लांट होता है उसमें फ्लावरिंग ऐसे आते हैं स्टिक में ऊपर को, मतलब गुच्छों में चारों तरफ से ऐसे आती है, कुछ कुछ आप कह सकते हैं जैसे कॉक्सकॉम्ब में स्टिक होती है, इस तरह की सी स्टिक होती है और बीज को बहुत अट्रैक्ट करते हैं ये वाले फ्लावर और बहुत ही ज़्यादा सुंदर होते हैं। कई ये बहुत ही ज़्यादा शेड, कई इसकी शेड आती है, बहुत सुंदर सुंदर शेड्स में ये आते हैं इसमें फ्लावर। आप इसको ज़मीन में भी लगा सकते हैं और कंटेनर में भी लगा सकते हैं और ये सीड से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। तो spring season का बहुत ही खूबसूरत सा ये प्लांट है, इसको आप ज़रूर लगाएं क्योंकि ये पोलिनेटर को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। तो अगला पौधा देखिए, ये है पेंजी का। ये तो आप सब लोग जानते ही हैं, ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर सुंदर कलर में आता है, अर्ली स्प्रिंग में ही आ जाता है और ये लेट समर तक रहता है। तो बहुत ही इजी है इसको लगाना, ये सीड से कटिंग से दोनों से आसानी से ग्रो हो जाता है। तो इसे भी अपने terracegarden में आपको ज़रूर ऐड कर लेना चाहिए। फ्रेंड्स, मैंने spring season के कुछ बहुत सुंदर सुंदर जो फूलों वाले पौधे हैं उनकी जानकारी आपको दी है अपने इस वीडियो में। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक कमेंट और शेयर भी करना। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे, जय Shri Krishna, happy gardening, take care friends.